आयोध्या में 22 जनौरी को स्री राम दिला की प्रांट प्रदिष्ठा में महज कुछ दिन से स्रह गए हैं इसको लेकर लोगों में जबरदस्त उत्सा है आज मंदिर प्रकोष्ट के द्वारा दिल्ली बीजेपी के कारले पंडित पंत मार्ग में एक बाइक रैली का आयोजन क मार्ग पर समाप्त होगा इस मोगे पर मंदिर प्रकोष्ट के अधक्षी कर्णल सिंग ने कहा कि 500 वर्ष की प्रतिष्ठा के बाद हुआ हपल आया है जब भगवान राम की अध्या में प्रांट प्रदिष्ठा की जा रही है पूरी दिल्ली इस्टम राम से मगन हो चुकी है और यहाँ पर जिस तरीके से लगातार बाइक रैली की जा रही है जानों चाहूं जिस तरीके से लगातार बाइक रैली की जा रही है मंदिर को लेकर जिस तरीके से राम राम पूरी दिल्ली हो चुकी है बोलो जैसरी राम यहाँ पर बात करें जिस तरीके से रैली की जा रही है मंदिर परकोष्ट को लिए लगातार बाइस तरीकों की बूतों न बविस्टों यह दिपावली तो मनाई जाएगी इस मंदिर परकोष्ट का और सनातन का काम है पूरे विस्टों में शानती हो हर घर में दिया जले हर घर में शानती हो और जब घर में शानती होगी यह मार काट आप देखा है कि पस्चमी सबद्या के अनुसार लोगों के अंदर लड़ाईयां होती है आज सब लोग सनातन को फालो कर रहे है और सनातन का काम है पूरे विशो में शांती और पूरे विशो में शांती तो हर घर में दिया हर घर में विवस्ता हर घर में दन यही है सनातन का काम है कहीं न कहीं हर तरीके से पूरी दिल्ली राम मगन हो चुकी है मगर ये राम मगन और कितना उसाल लेकि आएगी लोगों के बीच में ये जरूर देखना होगा कैमरा परसनी डिफान गन के साथ राजीब कमरतिबारी एंपी नियूस दिल्ली